हाय दोस्तों, आज हम देखेंगे कि हम नई एक्सेल फ़ाइल कैसे बनाते हैं, नई टेम्पलेट कैसे बनाते हैं और एक्सेल फ़ाइल को बंद कैसे करते हैं। मैं हूं मीनल, your website learning से। आइए हम यह सीखते हैं। सबसे पहले विंडोज़ पर या स्टार्ट पर क्लिक करें और सर्च में जाकर एक्सेल टाइप करें। नीचे जो एक्सेल का ऑप्शन आ रहा है उस पर क्लिक करें। आप देखेंगे कि हमारे पास एक्सेल की एक ऐसी विंडो ओपन होकर आई है। इसमें से हम सेलेक्ट करेंगे कि हमें कैसी हमारी वर्कबुक चाहिए, हमें ब्लैंक वर्कबुक चाहिए या फिर एक्सेल के अंदर जो पहले से कुछ टेम्पलेट्स हैं वो चाहिए। सबसे पहले हम ब्लैंक वर्कबुक सेलेक्ट करते हैं। ब्लैंक वर्कबुक पे जाके आप डबल क्लिक करें तो आप देखेंगे कि एक ऐसी शीट ओपन हो जाएगी। ये हमारी ब्लैंक शीट होती है। इसके अंदर जैसे हमें डेटा एंटर करना है, डेटा डालना है, हम डाल सकते हैं। अब हम देखते हैं कि अगर हमें एक्सेल की ही कोई टेम्पलेट यूज़ करनी है तो उसे कैसे ओपन करें। तो सबसे पहले हम फाइल पर जाएंगे, न्यू पर क्लिक करेंगे और यहाँ पे जो टेम्पलेट आ रही है अपनी रिक्वायरमेंट, अपनी ज़रूरत के अकॉर्डिंग के अनुसार सेलेक्ट करेंगे। तो, तो मैं सिंपल इनवॉइस वाली टेम्पलेट सेलेक्ट करती हूँ। आप जाके अपनी टेम्पलेट पे क्लिक कीजिए, आप देखेंगे एक ऐसा डायलॉग बॉक्स ओपन होगा, उसमें जाके आप क्रिएट पे क्लिक कर दीजिए। जब आप क्रिएट पे क्लिक कर देंगे आप देखेंगे कि आपका वो टेम्पलेट ओपन हो गया है। तो ये एक सिंपल इनवॉइस टेम्पलेट मैंने चूज़ किया था। इसके अंदर हम कोई भी इनवॉइस या बिल इजीली क्रिएट कर सकते हैं। इसके अंदर एक्सेल ने ऑलरेडी पहले से पूरा फॉर्मेट हमें बना के दिया हुआ है। जो भी चेंजेस हमें इसमें करने हैं हम उसे कर सकते हैं। हम इसके अंदर अपने कंपनी का नाम और डिटेल्स एंटर कर सकते हैं। नीचे हम जाएंगे तो हम देखेंगे ये एक टेबल है जिसके अंदर बिल का फॉर्मेट डला हुआ है और इसके अंदर सारे एक्सेल फार्मूलाज भी लगे हुए हैं जिससे अपने आप हमारा प्राइस कैलकुलेट हो जाएगा। तो जैसे मैंने यहाँ पे क्वांटिटी में डाला टू, यूनिट प्राइस में मैंने डाला थर्टी, तो आप देखिए अपने आप जो प्राइस है वो सिक्सटी कैलकुलेट होकर आ गया है क्योंकि इसके अंदर पहले से फार्मूलाज लगे हुए हैं। एक्सेल ऐसे ही हमें बहुत सारे टेम्पलेट्स देता है जो हम अपनी रिक्वायरमेंट या ज़रूरत के अनुसार चूज़ कर सकते हैं। अब हम अपनी इस फाइल को क्लोज़ करते हैं। फाइल को क्लोज़ करने के लिए हमें इधर क्रॉस पे दबाना है।
क्रॉस पे दबाने के बाद आप देखेंगे हमारे पास ऑप्शन आते हैं सेव, डोंट सेव और कैंसिल। अगर हमें ये फ़ाइल क्लोज़ नहीं करनी है तो हम कैंसिल का ऑप्शन चूज़ करेंगे। अगर हमें ये फ़ाइल सेव नहीं करनी है और बिना सेव किए बंद करनी है तो हम डोंट सेव पे क्लिक करेंगे। और अगर हमें ये फ़ाइल सेव करनी है तो हम सेव पे क्लिक करेंगे। अभी हम सेव पे क्लिक कर रहे हैं। जैसे ही हम सेव पे क्लिक करेंगे एक ऐसा डायलॉग बॉक्स ओपन होकर आ जाएगा। अब हम सबसे पहले जाके अपनी लोकेशन या जगह सेलेक्ट करेंगे कि कहाँ पर हमें ये फ़ाइल सेव करनी है। तो मैं डेस्कटॉप पे फ़ाइल सेव करना चाहती हूँ तो मैं डेस्कटॉप सेलेक्ट करूँगी। इसके बाद अब हम जाके अपने फ़ाइल का नेम अगर हमें चेंज करना है तो वो चेंज करेंगे। आपको जो भी अपनी फ़ाइल का नेम देना है आप यहाँ पे जाके टाइप कर दीजिए और सेव पे दबा दीजिए। आप, आपकी फ़ाइल जो है सेव हो गई है और वो फ़ाइल आपकी अपने आप बंद भी हो गई है। वो फ़ाइल इसलिए बंद हो गई है क्योंकि हमने क्लोज़ पे क्लिक किया था और उसके बाद सेव किया था। फ़ाइल को क्लोज़ करने का एक और तरीका है, आप फ़ाइल ऑप्शन पे जाइए और यहाँ पे क्लोज़ पे क्लिक कर दीजिए और उसके बाद यहाँ पे क्रॉस पे जाके दबा दीजिए। आप देखेंगे कि आपकी फ़ाइल क्लोज़ हो गई है। आज के लिए इतना ही। कमेंट करके बताइए कि आपने कौन सी टेम्पलेट सेलेक्ट करी और उसके ऊपर वर्क किया। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें और सब्सक्राइब करें।